हेलो अस्सलाम वालेकुम my dear students, कैसे हो सभी लोग? I hope कि सभी अच्छे ही होंगे। आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो हम Class 12th Physics के बारे में बात करने वाले हैं। physics में हमने प्रीवियस पेपर्स कलेक्ट करके आपके लिए तैयार किया हुआ है, उसमें से आपके लिए गेस पेपर भी हमने तैयार किया हुआ है। टोटल मार्क्स जो है वो क्या होते हैं, इसमें पास मार्क्स जो है वो क्या है और कैसे आप वो क्वेश्चन चूज़ करके आप एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हो। आज की इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है। अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया हमारी इस यूट्यूब चैनल को, आप मेहरबानी करके हमारी इस यूट्यूब चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। और WhatsApp group की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। telegram भी ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। चलो जी अपना जो वीडियो है वो स्टार्ट करते हैं। तो my dear students, सभी लोगों को पता ही होगा कि सीरीज़ जो है वो अलग-अलग रहती है, ठीक है। सीरीज़ जो रहती है वो ए, बी और सी सीरीज़ रहती है। स्टूडेंट्स को जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं JKBOSE के, चाहे 10th 11th 12th के, उससे क्या होता है सीरीज़ अलग-अलग रहती है, ठीक है। और इससे इसलिए हमने सीरीज़ वाइज भी यहाँ पर आपके लिए तैयार किया हुआ है। आप कैसे आप चेक कर सकते हो इस पे, इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप सभी लोग जानते होंगे कि आपके physics में जो मार्क्स रहेंगे वो होंगे टोटल मार्क्स 70 मार्क्स, ठीक है। 70 में से आपके जो पास मार्क्स है वो मैंने बता दिए हैं, 26 25 मार्क्स पास है आपको physics में, जो भी मेडिकल वाला स्टूडेंट है, ठीक है। अब रहा सवाल कि जो ये प्रीवियस पेपर्स है तो ये कहाँ से कहाँ तक है, मैं आपको बता दूंगा। इसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस आ जाएंगे, इसमें से आपको <clears throat> 15 minutes extra time मिल जाएगा। आपको पता ही होगा पढ़ने के लिए physics को आपको पढ़ पेपर जो है वो पढ़ने के लिए आपको 15 मिनट्स एक्स्ट्रा मिल जाएगा, ठीक है। ये 2011 का पेपर है, ठीक है ना। 11 से लेकर हमने सारा कुछ यहाँ पर मेंशन किया है, ठीक है। और सबसे पहले अगर हम देखेंगे इसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आता है, उसमें से आपको इंटरनल चॉइस मिल जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या आ जाएगा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, उसमें आपको 3 मार्क्स ईच क्वेश्चन मिल जाएगा, लेकिन उसमें कोई इंटरनल चॉइस नहीं मिल जाएगी आप सभी लोगों को। वेरी शॉर्ट आंसर में आप सभी लोग जानते होंगे उसमें 2 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, उसमें से आपको 20 वर्ड्स तक आपको आंसर लिखने पड़ते हैं। उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव टाइप रहता है आपका, उसमें से एक मार्क्स एक क्वेश्चन को मिल जाएगा, जैसे यहाँ पर लिखा है relaxation time, define relaxation time, ऐसी क्वेश्चन आ जाएंगे। आपको या तो एक्सप्लेन करना होगा या तो आपको ऑब्जेक्टिव में से 4 ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें से आपको एक को टिक करना पड़ेगा। अब रहा सवाल कि अब यहाँ पर जो स्टूडेंट्स है ये वो कह रहे हैं कि ये 11 2011 का है, 12 का कहाँ है, 13 14, ये सब यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये पीडीएफ जो है 67 पेजेस की पीडीएफ है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो पीडीएफ है ये हमने कलेक्ट करके आपके लिए तैयार की है। इसमें से क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है, उसके साथ साथ सीरीज़ भी दी हुई है, कौन सी सीरीज़ कहाँ है। और ये है 2012 का पेपर, इसमें भी आपको फिफ्टी मिनट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं, सेवेंटी मार्क्स का पेपर है 2012, उसके बाद है 2013-14, और ये सब यहाँ पर पेपर्स कलेक्ट किए हमने आपके लिए, ठीक है। इसमें से अगर आप आ, क्या करोगे, अब रहा सवाल कि हम पास कैसे करेंगे, इसमें पास मार्क जो मैंने बता दिया, अब रहा सवाल कि पास कैसे करोगे और ये पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कैसे करोगे, उसके लिए आपको सिंपली एक काम करना पड़ेगा। जितने भी यहाँ पर क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो आपको अपने रफ पे लिखने पड़ेंगे, उसके आंसर्स आपको उसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए, ताकि अगर उसमें से कोई क्वेश्चन आ जाए, उसमें से हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, क्योंकि प्रीवियस पेपर्स अगर आप पढ़ोगे, बस इतना ही हाफ सिलेबस पढ़ोगे तो आप इंशाल्लाह अच्छे मार्क्स लाओगे। और अगर आप वो अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करोगे, अगर इसमें से कोई न्यूमेरिकल है या ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है या थ्योरी का है, तो उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। ये दो दो हज़ार तेरह का पेपर है, ये आप देख सकते हो। अब यहाँ पर ये कैसे डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी पीडीएफ की, वहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो और ये पीडीएफ डायरेक्टली डाउनलोड करोगे, ठीक है। ये 2013 का, 14 का सब कुछ यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी इसको ज़रूर लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर आ, आ, कोई और पेपर चाहिए तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हो। दूसरा वीडियो किस पे चाहिए उस पर भी कमेंट कीजिए। दीजिए इजाज़त भाई को, अल्लाह हाफिज़।